हेलो एंड welcome, मैं हूं पराग छापेकर और लेकर आया हूं sherni का रिव्यू। जी हां, क्या इंसान प्रगति और पर्यावरण के बीच संतुलन रख पाया है? क्या इंसान इंसानियत और जानवरों के प्रति उतना करुणा रख पाया है? क्या हम उस बैलेंस को बरकरार रखने में कामयाब हुए हैं? इस मुद्दे को कहती है sherni. जी हां, कहने को तो अमित मसूरकर जिन्होंने फिल्म को निर्देशित किया है, उन्होंने एक बहुत ही क्रूड सी फिल्म बनाई है, रॉ सी फिल्म बनाई है, लेकिन उसका उद्देश्य बनाने का जो है मुझे लगता है उसी तरह उनको बनाना भी चाहिए थी, क्योंकि ये कहने को तो एक छोटी सी कहानी है कि एक फॉरेस्ट ऑफिसर विद्या जो है, जो vidya balan निभाती है, उनका पोस्टिंग एक जंगल में होता है और वहां पर एक sherni अपने बच्चों के साथ, अ, जंगल में जाना चाहती है और रास्ते में खेत खलिहान, मवेशी चराने की जगह और कई सारे ऐसे खे-, अ, खदाने वगैरह दिखती है और उसको अपने जंगल में वापस जाना है और उसके इस रास्ते में जो कि उसका घर था, नैसर्गिक घर था जंगल, वहां पर इंसानों ने जो कब्जा किया है विकास के नाम पर, उसमें और जब वो अपने जंगल वापस जाना चाहती है अपने बच्चों के साथ, इंसान उसकी मौजूदगी से कैसे बौखलाता है, कैसे सरकारी सिस्टम रिएक्ट करता है, कैसे पॉलिटिकल लोग, अ, अ, उसका माइलेज का फायदा उठाते हैं, कैसे मीडिया उसका फायदा उठाती है, किस तरह से वो मुद्दा एक अजीबोगरीब मुद्दा हो जाता है, लेकिन उस sherni और sherni के बच्चों के प्रति संवेदनशील नहीं रह पाता। ये हिला देने वाली फिल्म है। मतलब आज के दौर में अमित मसूरकर ने ये फिल्म बनाई है तो मैं वाकई उनको सलाम करता हूं कि इस समय इस मुद्दे पर बात करना सख्त जरूरी था। कोई एक है जो इस पर बात कर रहा है कि क्या हम भस्मासुर नहीं हो गए, जिसने, जिनको शिव ने वरदान दिया था कि वो जिसके भी सर पर हाथ रखेगा वो भस्म हो जाएगा। प्रकृति ने हमको भरपूर वरदान दिए हैं, संसाधन दिए हैं, हम प्रकृति के सर पर हाथ रखने पर आमादा है इंसान। पूरी इंसानियत इस प्रकृति को नष्ट करने में लगी है जिसके सहारे वो जिंदा है। ये बहुत बड़ा और अहम सवाल है। अगर मैं बात करूं परफॉर्मेंस लेवल की तो vidya balan बहुत ही शानदार परफॉर्म करते नजर आती है। इसके साथ-साथ विजेंद्र काला जो उनके बॉस बने, अद्भुत परफॉर्मेंस उन्होंने दिया है। अ, नीरज कभी बहुत शानदार परफॉर्म करते नजर आते हैं। इसके अलावा जो भी, अ, कैरेक्टर्स हैं उन्होंने सभी ने बहुत शानदार परफॉर्म किया है, बिल्कुल नेचुरल परफॉर्म किया है। हर जो सरकारी तंत्र होता है उसका एक एग्जाम्पल दूं, एक सीन में जब, अ, विद्या का पोस्टिंग वहां पर होता है तो वो, अ, उनके जो सहयोगी वो बोलते हैं कि सर पहले के जो फॉरेस्ट ऑफिसर थे वो बहुत दबंग थे, सख्त थे और, अ, वो सामने वाला ऑफिसर भी बोलता है अच्छा इसका कॉन्ट्रैक्टर कौन है, बुलाओ उसको मीटिंग के लिए। यही बात नेक्स्ट वो जो उनका विद्या जब छोड़कर जाती है, नेक्स्ट बॉस आता है, सेम बात उनके असिस्टेंट कहते हैं कि सर पहले के ऑफिसर हमारी बड़ी सख्त थी और ये थी, वो पूछता है कि कॉन्ट्रैक्टर कौन है, बुलाओ उसको। तो इस तरह के जो सरकारी तंत्र की खामियां हैं, जिस तरह के हम लोग रिएक्ट करते हैं जंगल और जानवरों के प्रति, इसको बहुत सटीक ढंग से कहती है sherni. sherni एक बहुत महत्वपूर्ण फिल्म है, इसे देखा जाना चाहिए। मैं इस फिल्म को देता हूं पांच में से साढ़े तीन स्टार।